तो वाल्लकप 2019 के लिए नगड़ा ढोल बाज उठा है और टीम इंडिया भी सिलेक्ट बहुत पहली हो गया था तो हम इस वीडियो में देख लेंगे कि टीम इंडिया में क्या क्या दिक्कात है और क्या क्या अड़्बंटेज है टीम इंडिया के पास क्या टीम इंडिया इस दोस्तो पहला है रोई सरम उसके बाद है सिकर्दावन तीन नंबर पर है विरात कोली चार नंबर पर क्यल राहुल उसके बाद है विजे संकर विजे संकर को लेली आ गया है हमटी राइडिू के जगे इसके बाद हैu magnet क्या इस दोनी जो दीरजुके itel दाध में सीका दरन दोनों में से कोयी अगर चोटिल हो जाता है तो यहां पर केल रहुल मदद कर सकता है कि अच्छा डीसिजिसें है उपने खीला तो ठीक है केल रहुल टीम में मौझूद है उसके दूसरा जो पॉइंट है ओ दोस्तों अमबटी राइडू के जगे विजे संकर को सेलेट करना तो यहां पर नाइन से भी लगा मुझे अमबटी राइडू के ऊपर नाइन से भी क्या गया है वीची से द्वारा अमबटी राइडू को लगातर यूज करते आ रहा था प्रस्ट फॉर्म में बहुत यह अच्छा रहा आइपियल में उतना ज्यादा प्रभाव साली नहीं था लेकिन विजे संकर टैनेटर खिलारे उनको पर हम भर सकता है वह कुछ कर सकता है लेकिन अमबटी राइडू तो कर चुका है तो यहां पर थोड़ा नाइन से हुआ है अमबटी राइडियो के उपर लेकिन विजे संकर अच्छा खिलारे हम में करते हैं को अच्छा करेगा तो चले नेक्स्ट देखते इसके बारे में क्या होता है और किस तरह से विजे संकर पर पर आ सकता है या अगर विजे संकर का कुछ फॉर्म गरबर होता है तो के राहू में आगल था किहां पर चारन गरवारी तो तो चार नमबर पोन की बात करें तो चारन अंबर पीकिफ के बैक betrayal आके पास नहीं से विजे संकर कम आ है इंगलेंड में खेलने के लिए जो कि मुझे लगता है थोड़ा बहुत गरबर हो चुका है टीम इंडिया में क्योंकि चौथा फास्ट बॉलर जरुआ थे अगर देखा जाए तो इंगलेंड के पीज जो है वह ज्यादा तर फास्ट बॉलिंग की हित में रहता है तो साइद दो स्पिनार यहाँ पर नहीं खिला सकते हैं आप इंगलेंड के पीछ पे आपको ज्यादा से ज्यादा एक स्पिनार और चार फास्ट बॉलिंग का ओप्सन रखना ही चाहिए अपने पिलेंगल में हर्दीक पांडिया आज रह सकता है फास्ट बॉलर लेकिन फिर भ सकता है ऐब पांच लॉल fá organisations के बारे में तो यहाँ पर पंड की जगे करतिक को लिया गया है तो यहाँ पर ना इन्हें से być पन्त के उपर भी हुआ है को मॉका दिया जा रहा था उनको खिला जा टेस्ट में खेलता तो उनको और भी ज्यादा experience हो जाता और भी ज्यादा अच्छा फॉर्म में रहता कर्तिक लेकिन आपने उनको नहीं खिलाया उनके जगे पंद को टेस्ट में रखा उसके बाद ओड्याई के कुछ मैचों में से वे आप बाहर कर दिया था कर्तिक को तो यह ही तो यहां पर कुछ एक दिक्कत की बात है लेकिन ओवर अलगा देखा जाए तीम बहुत है अच्छा स्लेट क्या है और हम लोगों का जो उम्मीद है इस टीम के उपर ही रहेगा और हम देखना चाहते है जैसा कि कापिल देब ने काप उठाय था उसके बद महिंदर सिंग धोनी ने काप उठाय था और अब विराट कोली के हाथ में हम वाल कप देखना चाहते है क्या होगा 2019 मैं ऐसा आपको क्या लगता है मुझे कमेर में जरूर बते और मैं पूरी तरह से इस टीम के उपर भर्षा रखता हूँ मैं पूरी कॉन्फिदेंस हो कि इस टीम के उपर क सब्सक्राइब करने के बारे में बात करेंगे जो कि नेक्स्ट वीडियो होगा उसके बदाए इसल और इंडियान फुटबल टीम का भी मैच अभी शुरू होने वाला इसके बारे में भी आपको वीडियो मिल जाएगा कुछ दिन वाइट कीजिए लगातर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरू कर दीजिए अपने दोस्ते से वीडियो को ज्यादा श्याइदा श्यायर कर दीजिए और साथ साथ सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रिस कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकाशन तुरांत मिल जाए जब हम वीडियो झाले